हमारे ब्लॉग का जो प्राइमरी प्रोडक्ट है वो है हमारे ब्लॉग के अंदर के पोस्ट, हमारा content. Content is king, content सबसे बड़ी चीज़ होती है। तो हम लोग कंटेंट को डिस्प्ले कराने वाले हैं अपने ब्लॉग पोस्ट वाले पेज से। इस पेज को हम लोग बनाएंगे, हम लोग अपने ब्लॉग का होम पेज भी बनाएंगे जहाँ पर हमारे सारे के सारे ब्लॉग्स एक जगह पर हमें देखने को मिलेंगे और हम लोग देखेंगे कि किस तरह से कस्टमाइज़ किया जा सकता है इन सारी चीज़ों को। कंप्यूटर स्क्रीन पर चलते हैं, सबसे पहले तो ब्लॉग पेज बनाएंगे, उसके बाद ब्लॉग पोस्ट वाले पेज बनाएंगे और देखेंगे किस तरह से इनको डायनामिकली जनरेट किया जा सकता है। चलते हैं कंप्यूटर स्क्रीन के अंदर, ब्लॉग के पेज की स्टाइलिंग करेंगे और डेवलपमेंट करेंगे और ब्लॉग पोस्ट वाले पेज की भी स्टाइलिंग और डेवलपमेंट हम लोग बहुत जल्दी करेंगे। हंटिंग कोडर के अंदर सो फार हम लोगों ने नेविगेशन बार लगा दिया। अभी मैं बहुत तेज़ यहाँ पर यार्न डेव लिखूंगा और उसके बाद आप लोगों को आज ये बताऊंगा कि किस तरह से हम लोग ब्लॉग पेज और हमारा जो ब्लॉग पोस्ट का पेज है वो बना सकते हैं, ठीक है। तो मैं यहाँ पर जल्दी से हंटिंग कोडर को खोल लूँगा और इसको खोलने के बाद आप देखो यहाँ पर अभी सारे के सारे पेजेस में नैव बार दिख रहा है, ठीक है। जितने भी पेजेस हैं नैव बार सब में दिख रहा है, ठीक है। चाहे वो कॉन्टैक्ट पेज हो, चाहे वो ब्लॉग हो, अबाउट हो, होम हो। अब मुझे यहाँ पर यूआरएल डालने की ज़रूरत नहीं है, मुझे बैक बटन यूज़ करने की ज़रूरत नहीं है और होम पेज तो यार हमारा बढ़िया दिख ही रहा है यार, ठीक है। तो अब क्या करूँगा मैं यहाँ पर ब्लॉग पेज बनाऊँगा और ब्लॉग पेज मेरा इंस्पायर्ड होगा ये वाली सी एस एस स्टाइल से, ठीक है। अब आप लोग देखो मैं ये काम कैसे करता हूँ। तो जो मेरा ब्लॉग पेज है उस पर आ जाता हूँ सबसे पहले और यहाँ पर अब मैं स्टाइलिंग करूँगा। तो ये जो this is blog home page है ना, ये नहीं चलेगा। अब अब क्या करूँगा मैं, इस डिव के अंदर जिस तरह से मैंने अपने इंडेक्स पेज को बनाया था, इंडेक्स डॉट जे एस को, मैं यहाँ पर JavaScript React कर लेता हूँ उसको, ठीक है। तो मेरा ये यहाँ पर आप देख रहे हो डिव मैंने जो ये वाला लिया था, मैं इस डिव को पूरा कॉपी कर लूँगा, ठीक है, पूरा कॉपी कर लूँगा और यहाँ पर पेस्ट कर दूंगा कुछ इस तरह से। अरे ये क्या हुआ, कंट्रोल we, हाँ अब ठीक है। अब मैं अगर आप लोगों को दिखाऊं अपना ब्लॉग पेज तो आप लोग यहाँ पर देखो कि लेटेस्ट ब्लॉग्स यहाँ पर दिखाई पड़ रहे हैं, लेकिन स्टाइल जो है वो शायद आप लोगों को खटक रहा हो, आपको अच्छा ना लग रहा हो। तो मैं यहाँ पर क्या करूँगा कि जो ब्लॉग के हैं स्टाइल्स दोबारा से बनाऊँगा और उनको मैं ऑलमोस्ट सिमिलर बनाऊंगा जैसे मेरे होम थे, ठीक है, जैसे मेरे होम के स्टाइल्स थे। तो मैं यहाँ पर लिखूंगा blog dot module dot C S S, module dot C S S और यहाँ पर क्या करूँगा मैं इंपोर्ट करूँगा स्टाइल्स फ्रॉम, बिल्कुल वही सिंटेक्स यूज़ करूँगा। देखो यार सिंटेक्स में रटता नहीं हूँ और कॉपी पेस्ट में मैं माहिर हूँ, ठीक है। आप देखो यहाँ पर मैंने पेस्ट किया और यहाँ पर मैं होम ना लिखते हुए लिखूँगा Blog, ठीक है। और यहाँ पर class name is equal to blog item है, तो मैं ब्लॉग आइटम जो क्लास है वो मेरी होम से कॉपी कर लूँगा, ठीक है। आइडियली आप अलग-अलग लिखोगे, लेकिन यहाँ पर मैं क्या कर रहा हूँ कि सी एस एस को ज़्यादा फोकस में नहीं ले रहा हूँ, ठीक है। मैं यहाँ पर फंक्शनैलिटी को ज़्यादा फोकस में ले रहा हूँ। ब्लॉग आइटम, अरे ब्लॉग आइटम यहाँ पर है ही नहीं, वाओ। ब्लॉग आइटम मैंने कहाँ पर लिखा, आ, अपने इंडेक्स में मैंने स्टाइल जे एस एक्स में लिखा होगा या कहीं और लिखा होगा, पता नहीं कहाँ लिखा, ठीक है। कंटेनर तो यूज़ कर ही लेता हूँ कम से कम, ठीक है। Class name is equal to container, यहाँ पर जो मेरा मेन कंटेनर है उसको तो इस्तेमाल कर ही लेता हूँ। ब्लॉग आइटम मैंने कहीं कुछ किया ही नहीं है, ठीक है। तो मैं यहाँ पर लिखूँगा सी एस एस, ठीक है। रिलोड करूँगा तो यहाँ पर कंटेनर तो अप्लाई हुआ, क्या कंटेनर के अंदर आ, ये सी एस एस नहीं लिखी है कि सब कुछ सेंटर में हो जाए, देख लेता हूँ यार मैं जल्दी से। तो यहाँ पर अगर मैं आऊँ तो ये जो मेरा मेन टैग है इसके अंदर कुछ ना कुछ स्टाइल्स लिखे होंगे, ठीक है, स्टाइल्स डॉट मेन, ठीक है। तो मैं काम करता हूँ, ये वाला जो मेन टैग है इसको यहाँ पर ले लेता हूँ। कहाँ गया मेरा ब्लॉग पेज, यहाँ पर ले लेता हूँ मेन को, और, और मेन टैग को क्लोज भी कर दूँगा, ठीक है। ठीक है, कुछ इस तरह से। लगता है मैंने कुछ गलती कर दी है यहाँ पर, क्या गलती करी है मैंने, ब्लॉग डिव, ये डिव रिटर्न कर रहा हूँ और ये मेन, अच्छा यहाँ पर मेन बंद कर दिया मैंने गलती से। अब ठीक है, तो अब मैं यहाँ पर जो मेन की क्लास है वो लेकर आऊँ अगर, तो जो मेरी मेन की क्लास है मेन डॉट मेन, होम दबाऊँगा, डॉट मेन लिखूँगा, डॉट मेन, ठीक है। तो यहाँ पर अगर मैं इसको कॉपी करूँ तो ये एक फ्लेक्स बॉक्स है, ठीक है। और आई होप कि ये चल जाए, सेंटर में आ जाए, सेंटर में आ गया, ठीक है। अब यहाँ से मैं लेटेस्ट ब्लॉग्स हटा दूंगा, ठीक है, लेटेस्ट ब्लॉग हटा दूंगा यहाँ से, और मेरे ब्लॉग पेज से मैं लेटेस्ट ब्लॉग हटा दूंगा। और यहाँ पर आप लोग देखना मैं क्या करूँगा, मैं यहाँ पर एक Link Component का इस्तेमाल करूँगा, NextJs के Link Component का। तो मैं यहाँ पर इंपोर्ट करूँगा लिंक को, ठीक है, लिंक फ्रॉम नेक्स्ट लिंक। और यहाँ पर मैं सिंपली क्या करूँगा, आ, मैं यहाँ पर लिखूँगा लिंक और यहाँ पर मैं लिखूँगा H R F is equal to, और कुछ इस तरह से मैं लिखूँगा ब्लॉग पोस्ट स्लैश और लर्न JavaScript, ठीक है, कुछ इस तरह से मैं करूँगा। और आपको अब मैं दिखाता हूँ कि जब मैं ऐसा करूँगा तो यहाँ पर क्लिक करने के बाद मैं यहाँ पर blog post slash learn JavaScript में चला गया, देख रहे हो आप लोग। लेकिन एक चीज़ यहाँ पर मिसिंग है, जो मेरा ब्लॉग आइटम है उसके अंदर का जो एच थ्री है उसको मैं, मैं कर्सर पॉइंटर करूँगा, ठीक है। तो मैं यहाँ पर ब्लॉग आइटम को ना एक क्लास बना देता हूँ। कहाँ पर बनाऊँगा ये क्लास में, ये क्लास में blog dot module dot C S S में बनाऊँगा, ठीक है। तो जो मेरा ब्लॉग, ब्लॉग आइटम है, ब्लॉग आइटम, हाँ ब्लॉग आइटम में मैं क्या करूँगा कि आ, एक सी एस एस डालूंगा। वो सी एस एस क्या होगी देखना आप लोग। ब्लॉग आइटम के अंदर मैं कर्सर पॉइंटर डालूंगा और ब्लॉग आइटम में नहीं, ब्लॉग आइटम एच वन में मैं डालूंगा, ठीक है। तो ब्लॉग आइटम के एच वन में मैं डालूंगा, class name is equal to मैं यहाँ पर लिख दूंगा स्टाइल्स डॉट Blog आइटम, ठीक है। और अभी मैं यहाँ पर रिलोड करके अगर अपना कर्सर लेकर जाऊँ तो कर्सर पॉइंटर नहीं हुआ, ठीक है। ऐसा क्यों हुआ? तो मैं राइट क्लिक करके अगर इंस्पेक्ट करूँ तो यहाँ पर आ, ये सी एस एस ऐड, ये क्लास तो ऐड हुई लेकिन इसकी सी एस एस यहाँ पर ऐड नहीं होगी क्योंकि मैंने एच थ्री को चेंज करना है, मैंने इसको चेंज नहीं करना। तो मैं एक काम करता हूँ, ब्लॉग आइटम एच वन नाम की क्लास बना लेता हूँ, ठीक है, ब्लॉग आइटम का एच वन, ठीक है। और इसको मैं कॉपी करूँगा, इसको सेव करता हूँ पहले, और ब्लॉग आइटम एच वन मैं styles dot blog item H one कर दूंगा। और ये क्लास मुझे डालनी होगी अब कहाँ पर, ये क्लास मुझे एच वन में डालनी होगी, ठीक है। तो देखो यार एच वन नहीं यार, एच थ्री था ये, एच थ्री था, एच थ्री था, एच वन नहीं था, कोई बात नहीं, ठीक है। ब्लॉग आइटम एच थ्री कर लूँगा इसको मैं, और यहाँ पर भी एच थ्री कर लूँगा। देखो यार सी एस एस कैसे भी लिख सकते हैं, ठीक है। सेव किया मैंने इसको यहाँ पर, और सेव करने के बाद आप लोग देखो कि मैं इसको रिलोड करूँगा तो यहाँ पर ही कर्सर पॉइंटर बन गया। देखो अब मैं इस पर क्लिक करूँगा तो ये नेचुरल सा लिंक दिख रहा है, ठीक है। तो ये हो गया मेरा ब्लॉग पेज। अब मैं बनाऊंगा अपना BlogPost page, ठीक है। तो BlogPost page बनाने के लिए मैं क्या करूँगा, बहुत ही सिंपल सा काम करूँगा। मैं जाऊँगा NextJs की वेबसाइट पर। अब आप कहोगे NextJs की वेबसाइट पर? हाँ जी हाँ, NextJs की वेबसाइट पर। मैं NextJs के ब्लॉग की जो टाइटल है और यहाँ पर जो छोटा सा डिस्क्रिप्शन है, शॉर्ट डिस्क्रिप्शन, और इस तरह से मैं यहाँ पर जो इसका टाइटल है वो ले लूँगा और एक हॉरिजॉन्टल लाइन लगाऊंगा। टाइम वगैरह का ज़्यादा मैं ज़्यादा मैं टेंशन लूँगा नहीं टाइम वगैरह की, ठीक है। तो मैं ब्लॉग पोस्ट वाला जो पेज है मेरा वो भी बना लेता हूँ यहाँ पर। अभी आपको दिखाता हूँ कैसे बनेगा, ठीक है। कोई ज़्यादा ही खिचड़ी पक रही है, बहुत सारी फाइलें खुली पड़ी हैं, सबको बंद करता हूँ। Keyboard shortcut, about, contact, slug, यहाँ पर इस पर तो मैं काम कर रहा हूँ, ठीक है। मैं क्या करूँगा अभी यहाँ पर जो ये डिव स्लग मैंने यहाँ पर लिखा हुआ है, मैं ये डिव स्लग हटाऊंगा यहाँ से, और यहाँ पर मैं क्या करूँगा, यहाँ पर मैं लिखूँगा एच वन, और यहाँ पर फिर से इसको JavaScript React करना पड़ेगा, ठीक है। मैं लिखूँगा यहाँ पर एच वन और यहाँ पर लिखूँगा टाइटल ऑफ द पेज और यहाँ पर स्लग, ठीक है। और इसके बाद मेरा कंटेंट आएगा। यहाँ पर मैं लॉरेम 23 कर दूंगा और लॉरेम 23 करने के बाद यहाँ पर मैं एक एच आर भी लगा दूंगा, ठीक है। अब देखते हैं कैसा दिख रहा है हमारा content. About to perform a full refresh, uh, fast refresh will perform a full reload when you edit a file that is, हाँ ठीक है, ये फुल रिफ्रेश हो गया। अभी यहाँ पर मैं क्या करूँगा कि इसको एक मैक्स विड्थ कंटेनर में डाल दूंगा और वो मैक्स विड्थ कंटेनर मेरा मेन के अंदर आ रहा था। तो मैं क्या करूँगा, स्टाइल्स बहुत जल्दी कॉपी करूँगा, ठीक है, स्टाइल्स कॉपी करूँगा। देखो यार, स्टाइल्स आप लोग जब बनाओगे अपनी प्रोडक्शन एप्लीकेशन तो उसमें बहुत ही ऑप्टिमाइज रखना है स्टाइल्स को। लेकिन मैं भी यहाँ पर क्या कर रहा हूँ, मैं बहुत ही क्विकली अपने ब्लॉग को देखना चाहता हूँ, अपने ब्लॉग को लाइव देखना चाहता हूँ, इसलिए मैं स्टाइल्स को थोड़ा सा रिपीटेडली यूज़ कर रहा हूँ, इधर से उधर कॉपी कर रहा हूँ। आप बहुत ही अच्छे से सी एस एस को मैनेज करना। यहाँ पर मैं क्या करूँगा, ब्लॉग नहीं लिखूँगा, यहाँ पर मैं लिखूँगा blog post dot module dot C S S और यहाँ पर मैं एक बना लूँगा फाइल Blog post dot module dot C S S, ठीक है। और यहाँ पर जो मेन क्लास है वो तो मुझे यूज़ करनी है, मेन क्लास यूज़ करनी है मुझे यहाँ की, ठीक है। तो blog post dot module dot C S S main class मैं यूज़ करूँगा इसकी, कहाँ पर, यहाँ पर यूज़ करूँगा। तो मैं जो मेरा मेन है जो कि यहाँ पर भी मैंने यूज़ किया हुआ है उसको मैं यहाँ पर यूज़ करूँगा, ठीक है। और मेन का जो क्लोजिंग टैग है वो मैं यहाँ पर डाल दूँगा, और ये वाला जो div class name is equal to styles dot container, ये भी मैं यहाँ पर यूज़ करूँगा जैसे कि मैंने ऊपर किया था, ठीक है। अब सेव किया इसको मैंने और आप लोग को दिखाता हूँ ये क्या कह रहा है, React from React can't resolve blog post dot module dot C S S. ऐसा ऐसा क्यों कर रहे हो यार React मेरे साथ तुम, blog post dot module dot C S S और यहाँ पर blog post dot module dot C S S, what's wrong, what's wrong, पता नहीं यार क्या गलती है, मैंने ये क्या किया, can't resolve module not found, ऐसा क्यों यार, क्या मैंने कोई स्पेलिंग वगैरह गलत लिख दी? Blog post dot module dot C S S, React blog post blog post dot module dot C S S. तो हाँ यार मैं समझ गया, यहाँ पर मुझे दो बार बैक जाना पड़ेगा क्योंकि यहाँ पर मैंने एक ब्लॉग पोस्ट फोल्डर भी बनाया है, ठीक है। अब ये चल जाना चाहिए और अब ये चल भी गया। और यहाँ पर देखो मेरा ब्लॉग बिल्कुल सही सही बन गया है, ये टाइटल ऑफ द पेज है और यहाँ पर आप लोग देखो मेरा कंटेंट है। अगर ये कंटेंट मैं थोड़ा सा और बड़ा करूँ, और मुझे पता है कि मैं जो करने जा रहा हूँ उससे ब्लॉग जो है वो बहुत ज़्यादा अगली दिख सकता है, अगर मैं लॉरेम 45 करूँ तो ये देखो हमारा कंटेंट कुछ इस तरह से दिखेगा, which is not looking great, ठीक है। ऐसा क्यों? क्योंकि यार देखो चीज़ें सेंटर तो हो गई हैं लेकिन मैक्स विड्थ कंटेनर जो है वो अभी भी अप्लाई नहीं होता हुआ मुझे दिख रहा है, ठीक है। तो यहाँ पर मैंने मेन को कॉपी किया और यहाँ पर मैंने मेन को कॉपी किया, कंटेनर को कॉपी नहीं किया, लेकिन कंटेनर को भी मैं कॉपी करूँगा। तो सेंटर तो हो गई चीज़ें, लेकिन कंटेनर मेरा नहीं बना है, तो मेरी कहाँ गई home dot module dot C S S, उसमें से मैं कंटेनर को भी लेकर आऊँगा। पैडिंग ज़ीरो और टू रैम, देखता हूँ यार ये काम करता है, मैं ज़्यादा दिमाग लगा नहीं रहा हूँ सी एस एस में टू बी ऑनेस्ट। ये हाँ काम तो कर रहा है, यहाँ तक आ गया ये, लेकिन मैं इसको थोड़ा सा बढ़ाऊँगा, टू रैम ना करके इसको ट्वेल्व रैम थोड़ा ज़्यादा तो नहीं हो जाएगा, नहीं ठीक है अभी ठीक है, ट्वेल्व रैम कम पड़ गया उल्टा, बाईस रैम। देखो यार डिपेंड्स, डिपेंड्स कि आप क्या बना रहे हो, ठीक है। अभी यहाँ पर जो है हमारा ब्लॉग पोस्ट पेज तैयार है और उसी के साथ साथ हमारा ब्लॉग पेज भी तैयार है, ठीक है। तो आप देखो यहाँ पर कुछ इस तरह से title of the page learn JavaScript, blog, blog post, blog, blog post, blog, blog post, ठीक है, बढ़िया। About page, home page, contact page, सब कुछ बढ़िया दिख रहा है, पेज रिलोड नहीं हो रहा है और मज़ा आ रहा है यार, करने में मज़ा आ रहा है। आई होप कि आपको भी मज़ा आ रहा होगा।
और आने वाले वीडियोस में हम लोग देखेंगे कि किस तरह से अलग अलग पोस्ट ऐड कर सकते हैं ब्लॉग में, इसकी खूबसूरती और बढ़ाएंगे यार। अभी ये इतना ही नहीं रहने वाला है, आप परेशान मत होना, ऐसा मत सोचना कि यार ये ऐसे ही रहने वाला है। मुझे पता है हेडिंग्स को थोड़ा बड़ा होना ज़रूरी है, मुझे पता है कि यहाँ पर जो हमारा BlogPost page है इसमें भी डेट वगैरह यहाँ पर डिस्प्ले करेंगे तो थोड़ा अच्छा लगेगा, बट हमारा ये जो BlogPost page है उसने एक डिसेंट शेप ले लिया है और हमारे ब्लॉग पेज ने भी डिसेंट शेप ले लिया है। इनकी साइजिंग को हम लोग बढ़ाते घटाते रहेंगे। अभी के लिए इस वीडियो में इतना ही गाइस। NextJs की Playlist को ज़रूर एक्सेस करना, यहाँ क्लिक करके बुकमार्क ज़रूर करना NextJs की Playlist को, और यहाँ क्लिक करके सेव ज़रूर करना। अभी के लिए इस वीडियो में इतना ही guys. Thank you so much guys for watching this video and I will see you next time.